ओम शांति। आज का हमारा विषय है पुण्य का खाता जमा करने की विधि। बाबा ने कहा, आप सभी पुण्य आत्माएं हैं और प्रतिदिन अपना पुण्य का खाता बढ़ाते जा रहे हो। कितना खाता जमा हो गया इसको आप आसानी से जान सकते हो। एक होता है दान करना और एक होता है पुण्य करना। दान से भी पुण्य का महत्व अधिक है, क्योंकि पुण्य कर्म निस्वार्थ सेवा का कर्म है, उसमें दिखावा नहीं होता, वो दिल से होता है। लेकिन दान कर्म कभी-कभी दिखावे का भी होता है और कभी-कभी दिल से भी होता है। पुण्यवान आत्मा की कुछ निशानियां होती हैं। पहली निशानी है कि ऐसी आत्मा आवश्यकता के समय मदद करती है, आवश्यकता के समय दूसरों के काम आती है। दूसरी निशानी है कि ऐसी पुण्य आत्मा के खाते में लोगों के दिल की सच्ची दुआएं जमा होती रहती हैं। तीसरी निशानी है कि पुण्य आत्मा को परमात्मा के दुआओं रूपी प्रत्यक्ष फल प्राप्त होता है और वो स्वयं भी अपनी दृष्टि, वृत्ति, भावना से सबको दुआएं ही देती है। चौथी निशानी है पुण्य आत्मा संतुष्टता और प्रसन्नता से भरपूर होती है। बेफिक्र बादशाह होने के कारण वह अपमान और अभिमान से परे होती है। और पांचवी निशानी है पुण्य आत्मा हर संकल्प, कर्म, वाणी के द्वारा पुण्य का खाता जमा करती हैं और पुण्य का खाता जमा होने की निशानी है कि ऐसी आत्मा व्यर्थ से मुक्त होती है। फिर बाबा ने एक बहुत सुंदर बात बताई कि अगर आप ग्लानि को महिमा में बदल लेते हो, ये पुण्य की सबसे सुंदर विधि है। बाबा ने कहा आपका एक स्लोगन है जिसको आप रिपीट करते हो, दीवारों पे भी लिख के लगाते हो कि दुख देना नहीं है, दुख लेना नहीं है, सुख देना है और सुख लेना है।
तो आधा स्लोगन आप सब बच्चों ने अच्छे से पक्का कर लिया है कि हमको दुख देना नहीं। इसमें सभी पास बार बार याद आता है कि हमको दुख देना नहीं है, लेकिन बाकी आधा स्लोगन भूल जाते हो और फिर बहाना क्या करते हो कि उसने दिया, मैं क्या करूं, उसने ऐसा बोला, मैं क्या करूं। खुद ही खुद के वकील बनके अपने केस की पैरवी करते हो, तर्क देते हो। बाबा ने कहा कि ठीक है, उसने दिया, उसने ऐसा बोला, लेकिन आपने लिया क्यों? क्या बाबा ने कहा है कि दुख से झोली भरो? अगर कोई दुखदाई बात देता है तो क्या आप उससे किनारा नहीं कर सकते? और फिर बाबा ने एक बहुत सुंदर बात बताई कि आप अपने आप को कहते हो कि हम विश्व परिवर्तक, प्रकृति सहित सब कुछ बदलने वाले हैं, तो अगर किसी ने दुख दे भी दिया तो क्या आप उसे सुख में नहीं बदल सकते? दुख को सुख में बदलना, ग्लानि को महिमा में बदलना, यही पुण्य आत्मा बनना है। बाबा ने कहा आपकी माँ जगदम्बा क्या कहा करती थी, याद है ना? जगदम्बा माँ हमेशा कहा करती थी कि जो आपकी ग्लानि करे, गाली दे, दुख दे, उसको रहम की दृष्टि से देखो और ऐसी आत्मा को दिल से गले लगाओ, उसके ऊपर महिमा के फूल चढ़ाओ। स्थूल रूप में गले नहीं लगाना, लेकिन संकल्प रूप में ऐसी आत्मा के लिए शुभ भावना रखो, शुभकामना रखो, यही है गले लगाना। और फिर बाबा ने कहा कि क्या कोई समझदार व्यक्ति किचड़ा अपने पास जमा करके रखेगा? किचड़े में से तो जर्म्स निकलेंगे, तो दुख भी किचड़ा है, उसको जमा करके क्यों रखते हो? उसमें से पाप के अंश निकलेंगे। अभी आप बच्चे मोटे पाप तो नहीं करते हो, लेकिन अगर दुख का लेन देन करोगे तो सूक्ष्म पाप के जर्म्स उस लेन देन में जरूर आ जाएंगे। लेकिन अभी तो आपको पुण्य आत्मा बनना है, इसलिए दुख लेना भी नहीं है, दुख देना भी नहीं है, दुख को सुख में बदलना है। कई बच्चे बाबा से बड़ी मीठी मीठी बातें करते हैं, कहते हैं बाबा हम चाहते नहीं हैं लेकिन फिर भी हो जाता है। तो बाबा ने पूछा कि आप नहीं चाहते हो तो कौन चाहता है? जो कहते हो हो जाता है, कोई और है क्या? दूसरी आत्मा है क्या?
आप कहते हो होना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी हो जाता है, तो कोई और आत्मा दूसरी आत्मा आके कर जाती है क्या? जो होना नहीं चाहिए और जो करना नहीं चाहिए उसका ना होना और ना करना अर्थात पुण्य आत्मा बनना। तो अपने आप से ये दृढ़ संकल्प करो कि हम अपने विचारों से, वाणी से, कर्मों से, संबंध संपर्क से निरंतर पुण्य का खाता जमा करेंगे। बाबा ने कहा आप बच्चों के मुख्य छह खजाने हैं, समय, श्वास, संकल्प, ये तो आपके पास थे ही, लेकिन बाबा ने तीन खजाने और दे दिए, ज्ञान, गुण और शक्तियां। इन छह खजानों को जितना अधिक सफल करोगे पुण्य का खाता बढ़ता जाएगा। दुनिया में किसी चीज को खर्च करो तो वो घट जाती है, लेकिन बाबा के ज्ञान में खजानों को जितना खर्च करो उतना ही वो बढ़ते जाते हैं। दुनिया में और ईश्वरीय ज्ञान में बहुत फर्क है। बाबा ने कहा वहां जमा करने से बढ़ते हैं या खर्च करने से बढ़ते हैं। और इसलिए बाबा ने एक सुंदर स्लोगन दिया, यूज करो नहीं तो लूज हो जाओगे। भक्ति मार्ग में भी हम देखते हैं कि साधकों को ये सिखाया जाता है कि आपके पास जितना भी धन है उसको दान करो, सफल करो, तो वो बढ़ जाएगा। तो आप बच्चे भी अपना खाता देखो, आपने कितना सफल किया। बाबा ने कहा वो लोग तो क्या करते हैं, तिजोरियों में जमा करते जाते हैं और फिर कहते हैं हमारा बहुत जमा है, बहुत जमा है। लेकिन आप ऐसे नहीं करना कि मेरी बुद्धि में ज्ञान बहुत जमा है, गुण बहुत जमा है, शक्ति बहुत जमा है। नहीं, जमा है तो उनको कार्य में लगाओ। बाप ने कार्य में लगाने की विधि बताई है और अगर उस विधि से कार्य में नहीं लगाओगे तो संपूर्णता की सिद्धि प्राप्त नहीं कर पाओगे। बाबा ने कहा आपके पास जो गुण है वो बाप की देन है, जो विशेषताएं हैं वो बाप की देन है, और प्रभु देन को, बाप की देन को अपना मानना ये अमानत में खयानत है, ये पाप है।
कई बच्चे प्रत्यक्ष रूप में भी और मन ही मन सोचते रहते हैं कि मेरी शक्ति को काम में नहीं लगाया जाता, मेरे इस गुण को काम में नहीं लगाया जाता। बाबा ने कहा गुण किसका दिया हुआ है, शक्ति किसकी दी हुई है जो सोचते हो कि काम में नहीं लगाया जाता। बाप की देन है ना, तो बाप जाने कैसे यूज करना है। भक्ति के तिरसठ जन्मों में आपने क्या किया? मुख से तो कहते रहे सब कुछ तेरा, सब कुछ तेरा, लेकिन अंदर से मानते रहे मेरा। लेकिन ज्ञान मार्ग में ये ठगी नहीं चलती है। ज्ञान मार्ग में सच्चे दिल से प्रभु की अमानत को प्रभु की अमानत ही समझना है, नहीं तो प्रभु की अमानत का अपमान और अभिमान हो जाता है। इसलिए कहीं भी बाबा बाबा शब्द भूलो मत। बाबा ने बुद्धि दी है, बाबा ने शक्ति दी है, बाबा का सेंटर है, बाबा की सब चीजें हैं। इसको कहते हैं खाता जमा करना। बाबा ने कहा कई बच्चे नशे में आकर के कहते हैं कि हमने सेंटर बनाया है तो हमारा अधिकार है। बाबा ने कहा ठीक है, सेंटर आपने बनाया, पर बनाया किसका? सेंटर किसका? सेंटर तो बाबा का है, तो बना करके बाबा को अर्पण कर दिया। अब आपका कहाँ से रह गया? कोई गठरी छिपा करके रखी है क्या? तिरसठ जन्म तो मेरा मेरा कहते कहते मैले होते आए, अभी और भी मैला होना है क्या? बाबा ने कहा नहीं, तेरा तेरा कहना सीखो, याद रखो तन मन धन सब प्रभु की अमानत है। फिर बाबा ने कहा कई बच्चे कहते हैं कि हम सारा भगवान को कैसे देते, आई वेल के लिए कुछ तो अपने पास रखना पड़ेगा ना। बाबा ने कहा भले रखो पर मेरापन मत रखो। बाबा ने कहा कि जब तक बाप है कोई पाप हो नहीं सकता, और बाप से अगर मुंह घूम गया तो पाप अवश्य हो जाएगा। और जैसे ही पाप नजदीक आता है तो बुद्धि बदल जाती है। फिर कितना ही समझाओ तो यही कहेंगे नहीं मुझे तो ऐसे ही करना, नहीं मुझे तो ऐसे ही करना है। तो बाबा ने कहा ज्ञान के होश में रहो, पाप के जोश में मत आओ। और कई बच्चे पुराने संस्कारों को यूज करते रहते हैं और नए संस्कारों को छिपा देते हैं। जैसे कई लोगों की आदत होती है ना, कोई नई चीज आएगी अलमारी में रख देंगे, नए कपड़े, कोई नया बर्तन या कोई और नई चीज, और पुरानी को यूज करते रहेंगे। बाबा ने कहा आप ऐसे मत करो, नए संस्कारों को अलमारी में छिपा के मत रखो और पुरानों को ही हमेशा यूज मत करते रहो। नए संस्कारों को यूज करो तो पुराने अपने आप समाप्त हो जाएंगे। और फिर बाबा ने कहा कि कई बच्चे कहते हैं मेरी वृत्ति तो बहुत अच्छी है। अच्छा, वृत्ति अच्छी है तो उसे सेवा में लगाओ। कई कहते हैं मेरे संस्कार तो शांति के हैं, शांति के संस्कार हैं, बहुत अच्छी बात है, उन्हें सेवा में लगाओ, बढ़ाओ, क्योंकि पुण्य का खाता तभी जमा होगा जब आप बचत करोगे, जब आप उन्हें सेवा में लगाओगे, जब आप उन्हें बढ़ाओगे। कई कहते हैं कि मेरे पास तो ज्ञान का, गुण का, शक्तियों का बहुत खजाना है। बाबा ने कहा खजाना जमा है, ये सोच सोच के खुश मत हो जाओ, लेकिन अपने साथियों की निस्वार्थ भाव से उन खजानों के द्वारा सेवा करो, तब वो खजाने बढ़ेंगे, आपका पुण्य का खाता बढ़ेगा। पिछले तिरसठ जन्मों से आप बच्चों ने सब कुछ गंवा दिया, खाली हो गई। और ये संगम युग ऐसा युग है जिसमें खाते जमा होने की विधि स्वयं भगवान दे रहे हैं। तो इस समय का फायदा उठाओ, पुण्यवान बनो, धनवान बनो, सारे वरदानों से भरपूर बनो। यही बाप के बच्चों से शुभ आश है। ओम शांति।